सब्सक्राइब अस और प्रेस बेल आइकॉन तो गेट मोस्ट ऑथेंटिक और लेटेस्ट फिजियो इंफोर्मेशन क्या आपके एडियों में दर्द का शिकायत है? पाओं जमीन में रखते ही ऐसा महसूस होता है जैसे मानों कोई काटी सा आपके एडियों में चुब गया हो अगर आप इसे हलके हलके दमाएंगे तो आपको एडियों के नीचे हलका सा दर्द जरूर महसूस होगा इस प्रकार के दर्द को हम मेडिकल भासा में प्लांटर फासाइटिस कहते हैं इस प्रकार के दर्द के लिए दवाईयां और एक्सरसाइजस बहुत ही ज़रूरी है मगर इसके साथ साथ मैं आज आपको एक ऐसी चीज दिखाऊंगा जिसे आप अगर रिगुलर इस्तमाल करें तो आपका एडियों के दर्द से काफी निजात पा सकते हैं तो चलिए सुरूर करते हैं इस से पहले कि हम आगे बढ़ें चलिए प्लांटर फासाइटिस के कुछ महतपूर्ण लक्षनों के बारे में जान लें प्लांटर फासाइटिस के सबसे महतपूर्ण लक्षन है सुबह सुबह एडियों में दर्द होना यह दर्द इतना अधिक होता है कि आप सुबह उठते ही आपका पहला कदम बिल्कुल दर्द से भरा हुआ राता है मगर जैसे जैसे दिन बीटता जाता है आप चलते जाते हैं यह दर्द खतम हो जाता है दूसरा इसका सबसे महतपूर्ण लक्षन है कि आपकी एडियों के यह भीतरी तरफ आपका दर्द होगा सिलिकोन हील पैड्स को आप रेगुलर इस्तमाल करें तो आपका दर्द में काफी कंट्रोल आ सकता है यह सिलिकोन हील पैड्स सिलिकोन मटेरियल से बना हुआ रहता है जो की काफी नरम होता है यह आपके इसका बनावट ऐसा होता है जैसे कि वो आपके एडियों में फिट हो सके आप देख सकते हैं यह सफेद रंग का दिखता है और इसके बीच में एक नीला सा स्पॉर्ट है नीला सा स्पॉर्ट में ही आपके एडियों का दर्द वाला हिस्सा वहाँ पे जाता है इसे जब आप पहनते हैं तो आपका दर्द वाला हिस्सा सीधे जमीन से ना टकरा करके यह एक सॉफ्ट सा चीज से संपर्क में आता है जिससे आपके दर्द में काफी राहत विलता है इससे आपके जो दर्द है वो कंट्रोल में रहता है और इससे ज़्यादा आगे नहीं बढ़ता है इसका इस्तमाल का तरीका बहुत ही आसान है मगर याद रखें कि इसे आप खाली पाउन नहीं पहन सकते हैं और इसे आप सैंडल के साथ भी नहीं पहन सकते हैं इसे आप इस्तमाल कर सकते हैं तो आपने जूतों के साथ चाहे वो leather के shoes हो चाहे वो sports के shoes हो तो ये silicone heel pad को आपको जूतों के एडियों के तरफ रखना है अच्छी तरह से adjust करना है आपने एक जूते में रख दिया उसी प्रकार आपको ये दूसरा जूता में भी लगाना है ये देखिए जब आप इसे लगा लेते हैं तो फिर आप जैसे आम जूते पहनते हैं उसी तरह से आप इसको पहन सकते हैं आप इसे पहनिए और फिर इसे चलिए यह इतना नरम होता है कि आपका दर्दोला हिस्सा को आराम दिता है जिससे दर्द बढ़ता नहीं है और यह कम दर्द आपका कंट्रोल में रहता है कम होता चला जाता है इसके साथ साथ आपको फिजियो थरेपी भी कराना जरूरी है मैंने जो सैंपल आपको इस वीडियो में दिखाया यह डाइना कमपनी का सैंपल है जिसे मैं यूजुली अपने पेशेंट्स को रिकमेंड करता हूँ यह बजार में इसली उपलब्ध है आप इसे ओनलाइन भी खरीद सकते हैं जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है यदि आपको यह डाइना का उपलब्ध नहीं है तो दूसरे अच्छे अच्छे ब्रैंट्स भी हैं जो मैं आपको रिकमेंड करूंगा जैसे विसको की या फिर टैनर की जिनकी लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा तो आप इसे रेगुलर इस्तमाल करिए और आपको जरूर आपके दर्द में फर्क पड़ेगा